प्यारे विद्यार्थियों, आज इस वीडियो में हम बुद्धि के सिद्धांत और उनके प्रतिपादकों के विषय में अध्ययन करेंगे। हम एक कहानी के, छोटी सी कहानी के माध्यम से सीखेंगे कि इसमें बुद्धि का कौन सा सिद्धांत किसने दिया है, यानी किस सिद्धांत का कौन प्रवर्तक है। ये कहानी के माध्यम से आप इसे शुरू से लास्ट तक देखिए तो ये आपको लर्न हो जाएंगे, यानी कोरिलेट करेंगे हम कि कौन सा सिद्धांत किस, उस किस सिद्धांत का कौन प्रतिपादक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, ये एक छोटी सी कहानी है बुद्धि के सिद्धांत Theories of Intelligence में। थॉर्नडाइक बहुत खुश हुआ थर्स्टन को समूह में देखकर। उसने स्पीयरमैन को दो तीन लोगों को बिना रुके एक साथ लाने को कहा, लेकिन थॉमसन ने अपनी सैंपलिंग में गिल की थ्री डी की सहायता से वर्णन कर उनका कर्मिक महत्व बढ़ा दिया। तो ये कहानी आप दो बार पढ़े पहले से तो ये आपके माइंड में सेट हो जाएगी। फिर हम इजीली कोरिलेट करेंगे कि किस सिद्धांत को का प्रतिपादक कौन है। यानी थॉर्नडाइक बहुत खुश हुआ थर्स्टन को समूह में देखकर। अब शुरू करते हैं। इसमें हमारा पहले आएगा प्रतिपादक प्रवर्तक का नाम, फिर हम लेंगे बुद्धि का सिद्धांत। आप कहानी में भी ऐसा ही है, जो पहला है वो प्रतिपादक, फिर उसी से रिलेटेड Theories of Intelligence है। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं थॉर्नडाइक। तो पहला हमारा प्रतिपादक हुआ थॉर्नडाइक। फिर बहुत, बहु यहाँ से बहु हो, बहुत से हो गया बहु, यानी बहु तत्व सिद्धांत, इस मल्टी फैक्टर थ्योरी, इसको बहुकारक सिद्धांत भी बोलते हैं। तो पहला लाइन थॉर्नडाइक बहुत खुश हुआ, तो थॉर्नडाइक पहला आपका प्रतिपादक हो गया, और बहुत यानी बहु तत्व सिद्धांत, मल्टी फैक्टर थ्योरी या बहुकारक सिद्धांत भी कह सकते हैं। तो पहला आपका एक फर्स्ट आपका बुद्धि का सिद्धांत हो गया इसके अकॉर्डिंग कहानी के multi factor theory given by Thorndike. आगे बढ़ते हैं। थॉर्नडाइक बहुत खुश हुआ थर्स्टन को समूह में देखकर, यानी पहला प्रतिपादक का नाम आया थर्स्टन हो गया, और समूह यानी समूह तत्व सिद्धांत या समूह कारक सिद्धांत भी बोलते हैं। तो group factor theory given by Thurstone. तो यहाँ पे थर्स्टन को समूह में देखकर उसने स्पीयरमैन को, तीसरा प्रतिपादक आ गया स्पीयरमैन, स्पीयरमैन को दो तीन लोगों को, अब यहाँ पे स्पीयरमैन आपका प्रतिपादक हो गया, दो तीन यानी टू फैक्टर और थ्री फैक्टर थ्योरी, यानी आप कह सकते हो द्वितत्व और त्रितत्व सिद्धांत, यानी टू फैक्टर और थ्री फैक्टर दोनों थ्योरी किसने दी है? स्पीयरमैन ने। स्पीयरमैन को दो तीन लोगों को, यानी टू फैक्टर थ्योरी और थ्री फैक्टर थ्योरी दोनों आपकी स्पीयरमैन ने दी है। आगे बढ़े कहानी में, दो तीन लोगों को बिना रुके एक, बिना रुके एक साथ लाने को, तो यानी बिना से यहाँ पे लेंगे हम बिने, बिने आ गया आपका फोर्थ वाला, और एक से एक तत्व सिद्धांत यानी यूनिफैक्टर थ्योरी। तो यहाँ पे बिना यानी बिने हो गया पहला पर, इसका प्रतिपादक, और एक से एक तत्व सिद्धांत या एक कारक सिद्धांत, और you can say unifactor theory. So unifactor theory given by Binet. तो यहाँ तक आपका कहानी के अकॉर्डिंग आपके कितने हो गए हैं, चार सिद्धांत हो गए हैं। बिना रुके एक साथ लाने को कहा, लेकिन हुआ क्या, उसने तो थॉर्नडाइक बहुत खुश हुआ थ्रस्टन को समूह में देखकर, उसने स्पीयरमैन को दो तीन लोगों को बिना रुके एक साथ लाने को कहा। लेकिन फिर क्या हुआ, थॉमसन ने अपनी सैंपलिंग, तो यहाँ पे प्रतिपादक आया थॉमसन, तो फिफ्थ वाला नीचे आते हैं, फिफ्थ वाला हुआ यानी थॉमसन, थॉमसन की सैंपलिंग थ्योरी, सैंपलिंग थ्योरी यानी प्रतिदर्श सिद्धांत, ये सैंपलिंग थ्योरी यानी प्रतिदर्श सिद्धांत हो गया। तो लेकिन थॉमसन ने अपनी सैंपलिंग में, तो सैंपलिंग से यानी आपका प्रतिदर्श सिद्धांत हो गया थॉमसन, सैंपलिंग में गिल की थ्री डी, यहाँ पे देखते हैं गिल की थ्री डी की सहायता। अब थ्री डी यानी थ्री डायमेंशनल, गिल से हो गया आपका गिलफोर्ड, यहाँ पे आते हैं नीचे सिक्स्थ वाला हो गया गिलफोर्ड, गिलफोर्ड से यानी थ्री डी, थ्री डी का मतलब है थ्री डायमेंशनल थ्योरी यानी त्रिआयाम सिद्धांत। तो त्रिआयाम सिद्धांत किसने दिया, गिलफोर्ड ने। तो यहाँ पे गिल की थ्री डी की सहायता से वर्णन यानी ये आ गया आपका प्रतिपादक में कर उनका कर्मिक महत्व, तो यहाँ पे हो गया वर्णन तथा बर्ट, ये दो हैं इसके, कहीं पे अकेला वर्णन भी मिल जाता है। तो वर्णन तथा बर्ट का हो गया कर्मिक महत्व सिद्धांत, वर्णन कर उनका कर्मिक महत्व बढ़ा दिया यानी कर्मिक महत्व सिद्धांत, you can say hierarchical theory, it is given by Vernon and Burt. तो इस तरह से आपकी सात थ्योरीज हो गई। यहाँ पे तो स्पीयरमैन की टू आ गए, तो वैसे तो आठ बन गई, टू फैक्टर भी है और थ्री फैक्टर भी है, दोनों स्पीयरमैन ने दिए। तो एक छोटी सी कहानी से आपके सेवन प्रिंसिपल्स जो है Theories of Intelligence के, ये प्रतिपादक आप कोरिलेट कर सकते हो। तो एक बार कहानी दोबारा देखते हैं, बिल्कुल सिंपल वे में है। ये सात सिद्धांत आप कभी नहीं भूलेंगे इस कहानी को कोरिलेट करके। तो एक बार और देखते हैं, थॉर्नडाइक बहुत खुश हुआ, तो यहाँ से पहले प्रतिपादक का नाम आता है, थॉर्नडाइक प्रतिपादक हुआ बहुत यानी बहुतत्व सिद्धांत या बहुकारक सिद्धांत, multi factor theory given by Thorndike. खुश हुआ थ्रस्टन को समूह में यानी समूह कारक सिद्धांत, ये किसने दिया, थ्रस्टन ने, समूह तत्व या समूह कारक, group factor theory given by Thurstone में देखकर उसने स्पीयरमैन को दो तीन लोगों, स्पीयरमैन हो गया प्रतिपादक, टू फैक्टर थ्योरी और थ्री फैक्टर थ्योरी दोनों स्पीयरमैन ने दिए। लोगों को बिना रुके एक यानी बिना यहाँ से बिने हो गया और एक से यूनिफैक्टर थ्योरी एक तत्व सिद्धांत हो गया, लाने को कहा। लेकिन थॉमसन, थॉमसन प्रतिपादक ने अपनी सैंपलिंग यानी सैंपलिंग थ्योरी, सैंपलिंग थ्योरी मतलब प्रतिदर्श सिद्धांत, ये थॉमसन ने दिया। मैं गिल की थ्री डी यानी थ्री डायमेंशनल थ्योरी किसने दी है, गिल का मतलब यहाँ पे गिलफोर्ड है, की सहायता से वर्णन कर उनका कर्मिक महत्व, कर्मिक महत्व का सिद्धांत दिया है वर्णन एंड बर्ट ने, यानी hierarchical theory given by Vernon and Burt. तो इस तरह से आपके सात प्रिंसिपल्स कोरिलेट हो गए कहानी के माध्यम से, आप इसको कभी नहीं भूलेंगे। ध्यान से एक बार कहानी को अपने माइंड में सेट कर ले। Thank you.